तो इसलिए वीडियो ऑन करके हमेशा ट्रेनिंग को अटेंड करना चाहिए प्रॉपर नोट्स के साथ में, ताकि प्रॉपरली आप इस चीज को सीख करके ना आगे अपने बिजनेस में अप्लाई कर सकें। क्योंकि जो ये जो काम है वो पूरा ए टू जेड सीखने और सिखाने का है, राइट? कि यहाँ पे जो चीज आप सीखते हैं ट्रेनिंग से, अपने सीनियर से, वो सारी चीजों को अगर आप अपनी टीम में नहीं सिखाओगे, आपको हर एक चीज आता है, सब काम में ना आप परफेक्ट हो, लेकिन आपकी टीम को कुछ काम नहीं आता, चलेगा क्या? नहीं चलेगा। तो जैसे ना पेरेंट्स अपने बच्चों को वो सारी चीजें सिखाते हैं जो अच्छी हैबिट्स होती हैं, अच्छी चीजें होती हैं, वो इसलिए सिखाते हैं क्योंकि कल को उनके बच्चे भी पेरेंट्स बनेंगे, राइट? तो वैसे ही ना यहाँ पे इस ट्रेनिंग में या इस सिस्टम के अंदर, इस इंडस्ट्री के अंदर चीजों को सीख करके अपनी टीम को सिखाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्योंकि हम तो सीख गए, लेकिन अगर हम अपनी टीम को नहीं सिखा रहे हैं, टीम को नहीं सिखा पा रहे हैं ना, तो कुछ ज्यादा बड़ा ग्रोथ नहीं कर पाएंगे। काम आप सब जानते हो टीम वर्क है, अकेले काम नहीं करना होता, टीम के साथ काम करना होता है, और टीम के साथ ही काम करके आपको बड़ा अच्छा इनकम आता है, राइट? तो इसलिए ना आप जिस तरीके से सीखने के लिए तत्पर रहते हैं, उसी तरीके से आप ट्राई किया करिए कि आपके मैक्सिमम से मैक्सिमम पार्टनर्स हर रोज के मॉर्निंग के ट्रेनिंग में आए, ठीक है? तो इसी के साथ फ्रेंड्स चलते हैं आज के ट्रेनिंग की ओर। डायरेक्टली मैं आपको लेके चलना चाहूंगी स्लाइड की ओर। आप लोगों को स्क्रीन पर प्रॉपरली बने रहना है, और जितने भी पार्टनर्स अपने फोन को स्टैंड मोड में रखे हैं, मतलब सीधा रखे हैं अगर आप, तो उसको क्या कर लेंगे, I hope मेरा स्क्रीन आप लोगों को विजिबल होगा। तो अपने फोन को जिस तरीके से अभी स्लाइड मुड़ा, वैसे ही अपने फोन को भी आपको टेढ़ा कर लेना है, खुद उठ जाना है और फोन को लिटा लेना है, ठीक है? खुद सो करके ट्रेनिंग नहीं अटेंड करना है, फोन को बस लिटा लेना है, ठीक है? तो चलिए फ्रेंड्स आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। एक बार फिर से आप सभी का मोस्ट welcome है आज के ट्रेनिंग सेशन में। बहुत शानदार हमारे KTS system के ऊपर, के, KTS मतलब key to success, full form पता होना चाहिए। KTS मतलब की टू सक्सेस, जहां पे हमको trainings, meetings, video tools, functions, recognitions और बीओपी, आरटीपी, एलडीपी, ये सारी चीजें, पोस्टर्स वर्क फ्रॉम होम के, इनकम स्टेटमेंट्स के, अलग-अलग मंथली इनकम स्टेटमेंट्स के पोस्टर्स जहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं, टूल्स हमें मिलते हैं, जो सारे बिजनेस टूल्स जहाँ से हमें मिलते हैं, that is our education system KTS, key to success, सपनों की चाबी, ठीक है। ड्रिकी मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का नाम, जहाँ पे ड्रिकी मार्केटिंग, ड्रिकी का मतलब होता है ड्रीम की, आपके सपनों की चाबी। सपने सब देखते हैं, सपने सबके होते हैं, लेकिन एक तरह से उस सपने तक पहुँचने का रास्ता हमें नहीं पता होता या कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं होता कि हम अपने ड्रीम्स को फुलफिल कर सकें, राइट। हमारे पास मार्केट में कोई कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं होता, कोई कोई चॉइस ही नहीं होता कि हम अपने ड्रीम्स को फुलफिल कर सकें। तो ये जो प्लेटफॉर्म है ड्रिकी, जो आपके सपनों को फुलफिल करने के लिए एक तरह से अपने सपने, आपके सपने का जो ताला बंद है उसका एक तरह से यहाँ से यहाँ पे आपको चाबी मिलने वाला है। और बोल सकते हैं कि ये वही चाबी है जहाँ जिससे आप अपने सपनों का ताला खोल सकते हैं। क्लियर है? तो एक बार फिर से आप सभी का मोस्ट welcome है KTS system की ओर से, KTS system में और ड्रिकी मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में। चलिए फ्रेंड्स, आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। तो जैसे कि आप सबने पढ़ा होगा आज के टॉपिक को, जितने पार्टनर्स ने पढ़ा होगा, क्या था टॉपिक आज के आ, सेशन का, क्या था सेशन का टॉपिक, मैंने पहले ही दिखा दिया था आपको, फॉलो अप फॉर्मूला। तो फॉलो अप फॉर्मूला को जानने से पहले फॉलो अप होता क्या है ना, क्यों करना होता है, ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फॉलो अप क्या होता है और क्यों करना है, अगर यही नहीं पता तो फॉलो अप फॉर्मूला कैसे पता होगा, ठीक है। तो फॉलो अप फॉर्मूला जानने से पहले हम जानेंगे कि फॉलो अप होता क्या है और क्यों करना होता है फॉलो अप, क्यों जरूरी होता है हमारे बिजनेस के ऊपर फॉलो अप करना, ठीक है। तो what is what is follow up, क्या होता है फॉलो अप ना, इसको सबसे पहले समझना है, क्योंकि हर काम को बोला जाता है ना कि हर काम को करने का पर्टिकुलर रीजन होता है, लेकिन उस रीजन, वो रीजन आपको तब पता चलेगा ना बॉस, जब आपको वो काम पता होगा, ठीक है। जब आपको वो काम पता होगा, वो क्या है क्या नहीं है, वो चीज जब आपको पता होगा तभी तो उस काम को करने का कारण आपके पास में बन पाएगा। तो वैसे ही ना, जब आपको फॉलो अप पता होगा तभी तो फॉलो अप करने का कारण आपको पता चल पाएगा और कैसे करना है ये चीज आप निकाल पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जानना है कि फॉलो अप होता क्या है। जब आप किसी को बिजनेस प्लान बताते हैं, जब आप किसी को जूम मीटिंग अटेंड करवाते हैं, शाम के छह बजे का प्रेजेंटेशन दिखाते हैं, तो उसके बाद ना उनके मन में बहुत सारे सवाल होते हैं। आप अभी अपने आप को ही विजुअलाइज कीजिए या रियलाइज कीजिए या सोचिए, है ना, या फिर याद करिए उस समय को जब आपको आप बिजनेस में स्टार्ट नहीं किए थे, आपने सिर्फ प्रेजेंटेशन देखा था। तो जब आप हम किसी को प्रेजेंटेशन दिखाते हैं ना, बिजनेस प्लान बताते हैं, तो उसके बाद उनके मन में बहुत सारे डाउट्स होते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, बहुत सारे सवाल होते हैं।
और उनके जो भी डाउट्स क्वेश्चन जो भी सवाल होते हैं ना, वो इन दो चीजों पे ही डिपेंड करता है, या वो इन दो चीजों पर ही उनका सवाल होता है, दैट इज सेल्फ डाउट या फिर कंपनी पे डाउट, राइट। ये दो चीजों पर ही उनको डाउट होता है, या तो सेल्फ डाउट होता है कि यार मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, मेरे साथ लोग आएंगे कि नहीं आएंगे, अगर मैं नहीं कर पाया तो मेरा पैसा डूब जाएगा, या फिर और बहुत सारी चीजें, उनको खुद के ऊपर ही भरोसा नहीं होता, खुद के ऊपर ही डाउट होता है कि मैं कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, मैं कर पाऊंगी कि नहीं कर पाऊंगी, या ये काम मेरे से होगा कि नहीं होगा, लोग मेरे साथ में आएंगे कि नहीं आएंगे, ठीक है। तो ये सेल्फ डाउट उनको होता है। उस डाउट को क्लियर करना और उनको विश्वास दिलाना, खुद के बारे में उनको बता, बोल सकते हैं कि खुद का ही उनको आ, खुद से ही उनको अवगत कराना कि हाँ अगर ये सब लोग कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं। या फिर दूसरा कंपनी को लेकर के डाउट कि कंपनी में लीगैलिटीज हैं कि नहीं है, उनका प्रोडक्ट कैसा है, सही है कि नहीं है, खाने से कुछ हो तो नहीं जाएगा, या फिर कोई फ्रॉड कंपनी तो नहीं है, पैसा लेके भाग तो नहीं जाएगी, डूब तो नहीं जाएगी, ये तो वो, दुनिया भर का बहुत सारे डाउट्स हो सकते हैं कि कंपनी या कंपनी इतना दे कैसे रही है, बांट कैसे रही, ये डाउट बहुत सारे लोगों के मन में होते हैं। तो ये दो चीजों को लेकर कि उनमें, उनके मन में ना डाउट आता है। सबसे पहला सेल्फ डाउट कि मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, मेरे से होगा कि नहीं होगा, मेरे साथ लोग आएंगे नहीं आएंगे, या फिर कंपनी के ऊपर डाउट। तो ये दोनों तरीके के उनके डाउट्स को, जो भी उनके मन में सवाल होते हैं या जो भी डर भय होता है, उन, उन चीजों को जो है क्लियर करना फॉलो अप कहलाता है, ठीक है। ये सारे सवालों के सही जवाब देकर उनको क्लोज करना, उन या फिर उनके जो भी डाउट क्वेश्चन है, उनके मन में जो भी इस प्लेटफॉर्म के लिए नेगेटिविटी होता है, बहुत सारे लोग ये, ये भी सोचते हैं कि ये सब फालतू काम होता है या दुनिया भर की चीजें, तो वो सारी चीजों को, उनके मन की चीजों को क्लियर करना फॉलो अप कहलाता है, ठीक है। ये फॉलो अप कहलाता है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि व्हाट इज फॉलो अप। अब जानते हैं ना कि वाई फॉलो अप क्यों करना है, <laughs> फॉलो अप क्यों करना है, कैसे करना है। उससे पहले आपको ये समझना बहुत जरूरी है कि क्यों करना है फॉलो अप। फॉलो अप करने का क्या पर्पस होता है, हमको फॉलो अप करना है तो क्यों करना है, क्या लगता है फॉलो अप क्यों करना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग, क्यों फॉलो अप करना चाहिए? आप अपने, अपने डायरी में लिख सकते हैं। वो अभी पेन और डायरी लेके बैठे होंगे ना, तो आपके हिसाब से फॉलो अप क्यों करना चाहिए उसको आप डायरी में लिख सकते हैं अकॉर्डिंग मी करके। और उसके बाद आगे मैं आपको बताने वाली हूँ आंसर कि क्यों करना है, करना चाहिए आपको फॉलो अप, ठीक है। तो फॉलो अप करने के पीछे ना, जब आप, आप फॉलो अप करें तो फॉलो अप करने का जो आप हमारा गोल है, our goal is education and understanding.
ठीक है? फॉलो अप करने के पीछे या फॉलो अप क्यों करना है, तो हमारा जो पर्पस है वो लोगों को फॉलो अप करके लोगों को इस इंडस्ट्री के लिए, इस प्लेटफॉर्म के लिए एजुकेट करना है। उनके मन में जो नेगेटिविटी होता है, उनके मन में जो डाउट्स होते हैं, उनके मन में जो सवाल होते हैं, उनके मन में जो भी आ, गलत चीजें इस इंडस्ट्री के लिए भर गई होती हैं, है ना, जो पा, किसी का पास्ट एक्सपीरियंस रहता है तो किसी के मामा, चाचा, दादा, दादी, किसी का को और कुछ का किसी का एक्सपीरियंस रहता है, तो उस वजह से लोग जो लोगों के मन में जो नेगेटिविटी रहता है, उस नेगेटिविटी को या उस गलत चीजों को उनको क्लियर करना या तो फिर उनको एजुकेट करना, इस प्लेटफॉर्म के लिए उनको एजुकेट करना, उनको समझाना हमारा फॉलोअप करने का पर्पस होना चाहिए, ना कि किसी को सिर्फ जोड़ना। ठीक है, फॉलो अप करने का रीजन कभी भी सिर्फ जोड़ना नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर सिर्फ जोड़ने का अगर आपका पर्पस रहेगा ना तो हो सकता है कि वो आपके साथ ज्वाइन ना करे। लेकिन अगर आप उनको सिर्फ एजुकेट करने के लिए, क्योंकि आप सब बखूबी समझते हैं इस बात को कि आपकी मर्जी के बिना आपका सीनियर आपको ज्वाइन नहीं करवा सकता था, तो इस बात को आपको भी समझना है बस कि आपकी मर्जी के बिना जब आपका सीनियर आपको ज्वाइन नहीं करवा सकता था तो किसी और की मर्जी के बिना आप उनको कैसे ज्वाइन करवा सकते हैं। तो किसी को जोड़ना, किसी को अपने साथ में ज्वाइन करवाना, ये हमारे हाथ में नहीं होता। ठीक है, ये हमारे हाथ में नहीं होता कि हम किसी को जबरदस्ती जोड़ें जोड़ लें अपने साथ में, लेकिन हमारे हाथ में ये होता है कि हम उनको सही एजुकेशन दें, सही नॉलेज दें, सही चीजें जो यहाँ पे है, एक्चुअली जो यहाँ पे है, जो सच सच है, उसको हम उनको बता सके, उनको नॉलेज दे सके। और अगर उनको सच बताया जाए, सच्चाई का उनको नॉलेज हो, उनको पता हो, अपॉर्चुनिटी उनको दिखे कि भाई आप तीन हजार लगा के महीने तीन लाख रुपए भी कमा सकते हैं, क्योंकि लोग कमा रहे हैं। अगर ये सारी चीजें उनको भली भांति हम उनको बताए पाए, एजुकेट कर पाए, उनको समझा पाए, तो वो आपके साथ में ज्वाइन करेंगे। तो यहाँ पे आप, आप खुद भी याद कर लीजिए, जब आप, आप इस बिजनेस को ज्वाइन किए थे तो आपने आपका भी इस मतलब जो भी डाउट क्वेश्चन रहा होगा ना, आपको आपका फॉलोअप हुआ रहा होगा, आपको सब कुछ अच्छे से बताया गया और उसके बाद आपने बिजनेस स्टार्ट किया, तो सामने वाले ने आपको नहीं जोड़ा, आप खुद जुड़े हैं उनके, उनसे नॉलेज ले करके, राइट? क्लियर है? दूसरा इंटेंशन कि फॉलो अप आपको क्यों करना है, आपका जो नियत है, आपका जो इंटेंशन है ना, वो साफ होना चाहिए। क्योंकि यार एक जानवर को भी पता होता है ना कि हम उनको जो खाना डाल रहे हैं या रोटी डाल रहे हैं, वो उनको खाना खिलाने के लिए खिला रहे हैं कि उनको पकड़ने के लिए सिर्फ रोटी का लालच दिखा रहे हैं। वो उस जानवर को भी पता होता है, ठीक है। मेरी डॉग को भी पता होता है कि मैं उसको पकड़ने के लिए उसको आ, दिखा रही हूँ खाना कि उसको सच में खिलाने के लिए। अगर मैं उसको खिलाने के लिए जाऊं तो वो आके मेरे पास आएगी और मेरे सामने बैठ के खाएगी भी, लेकिन अगर मैं उसको सिर्फ पकड़ने के लिए दिखा रही हूँ ना तो वो कदापि नहीं आएगी, वो भागेगी और, राइट। तो हमारा जो इंटेंशन है ना, इसी जस्ट एकदम इसी तरीके से होना चाहिए कि हम जब जानवर को जब पता होता है हमारे लोगों का इंटेंशन कि वो उनका इंटेंशन क्या है, तो फिर वो आप जिसका फॉलोअप कर रहे हैं वो तो इंसान है, वो तो <laughs> फिर भी दुनिया का सबसे समझदार प्राणी है, ठीक है, जिसके पास बुद्धि है, जिसके पास दिमाग है, जिसके पास मन है, दिल है, सब है। तो इंटेंशन जो आपका है ना, वो आपका इंटेंशन जो होता है वो हमेशा राइट इंटेंशन होना चाहिए। आपको किसी को सिर्फ जोड़ने के लिए नहीं बताना है यार काम, ठीक है। आपका जो इंटेंशन है, जिस दिन आपका जो नियत है वो देने वाला होगा। आप सोच करके देखिए कि किसी को जब आप इस प्लेटफॉर्म में ज्वाइन करवाएंगे ना, तो आपका जो आप मतलब जो जिसको भी आप ज्वाइन करवा रहे हैं ना, उसको उसके आपको सोचना है कि वो उसके घर में जो भी दिक्कत है फाइनेंशियली, जो भी इशू है, क्योंकि आप सब जानते हैं कि दुनिया में 99% प्रॉब्लम्स जो है का सॉल्यूशन जो होता है वो पैसा होता है, और सिर्फ 1% प्रॉब्लम ऐसा है जिसका कोई सॉल्यूशन ही नहीं है दुनिया में, ठीक है। तो वो जो 99% उनकी लाइफ में जो प्रॉब्लम्स है उसका सॉल्यूशन उनको इस प्लेटफॉर्म में मिल सकता है, अगर ये इंटेंशन रहा उनको ज्वाइन करवाने के पीछे कि उनके घर में जो पैसों को लेकर किचकिच होगा, दिक्कत होगा, लड़ाई झगड़े होंगे, वो यहाँ पे वो आके काम करके पैसा कमा के अच्छा वो सारे प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन निकाल सकता है। अगर ये आपका इंटेंशन है उनको ज्वाइन करवाने के पीछे, ना कि अपना पे आउट बनाना। अगर आपका इंटेंशन सिर्फ अपना पे आउट बनाना है ना कि वो ज्वाइन करेगा, मेरा एक पेमेंट बनेगा, एक डायरेक्ट इनकम बनेगा, एक पेयर मैचिंग इनकम बनेगा या दो पेयर मैचिंग इनकम बनेगा, ये इंटेंशन से अगर आप आईडी कन्वर्ट करने गए, ये इंटेंशन लेकर अगर आप फॉलो अप किए, तो हो सकता है कि वहां पे वो ज्वाइन ना करे, क्योंकि लोग समझदार हैं, वो समझते हैं कि आपकी नीयत क्या है, आप उनको उनके फायदे के लिए ज्वाइन कराना चाहते हैं कि सिर्फ अपने फायदे के लिए। तो सिर्फ अपने फायदे के लिए ज्वाइन नहीं करवाना है, हमको लोगों को इस प्लेटफॉर्म में उनके लिए लेकर के आना है, उनकी मदद करने के लिए लेकर के आना है, ठीक है। तो हमेशा फॉलो अप करने का जो हमारा रीजन है वो लोगों को एजुकेट करना इस इंडस्ट्री के लिए, हमको उनको समझाना ये होना चाहिए। इंटेंशन उनकी हेल्प करना होना चाहिए, ना कि सिर्फ अपना पैसा बनाना, ठीक है। उसके बाद How to do follow up, अब ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस, इस आज के सेशन का कि how to do follow up या फिर फॉलो अप फॉर्मूलाज आगे मैं बताने वाली हूँ कि कैसे हम फॉलो अप करें, कैसे फॉलो अप करना है, इस चीज को मैं आपको आगे बताने वाली हूँ। ध्यान से बने रहना और आप सारे पॉइंट्स को नोट कर सकते हैं ताकि आगे चल के आप अपने पार्टनर्स को भी सिखा सकें, ठीक है, या पर्सनल मीटिंग्स लेकर के आप अपने टीम को सिखा सकें। तो how to do follow up, सबसे पहले फॉलो अप जब आप करो तो सबसे पहला आपको आप अपना माइंडसेट रखना है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का यहाँ पे माइंडसेट होता है ना, जब भी वो, जब वो, जब लोग यहाँ पे बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो मैक्सिमम लोगों का, मोस्टली लोगों का ऐसा माइंडसेट होता है कि हम दो चार लोगों को ज्वाइन करवा देंगे, वो लोग काम करेंगे और हम बन जाएंगे लखपति करोड़पति। <laughs> ऐसा इंटेंशन होता है, ऐसा माइंडसेट होता है लोगों का कि हम दो चार लोग को ज्वाइन करा देंगे, वो काम करेंगे और हमारा पैसा बनेगा और जिंदगी भर टीम काम करते रहेगी और हमारा इनकम बन जाएगा। तो ऐसा नहीं होता है। पहले इस चीज को आपको समझना है। माइंडसेट आपका होना चाहिए, आपका माइंडसेट होना चाहिए, मतलब होना चाहिए कि आप जब लोगों को आप बताते हैं फॉलोअप के दौरान किसी से बात होती है हमारी, तो लोगों का जो माइंडसेट होता है ना कि वही लोगों को जो, दो चार लोगों को बस जोड़ना है आपको, ये गलत माइंडसेट ना खुद रखना है ना आपको लोगों को देना है, ठीक है, कि दो चार लोग को जोड़ दो, वो काम करेंगे और आपका पैसा बनेगा। ये गलत माइंडसेट को आपको सबसे पहले तो चेंज करना है, ठीक है। और दूसरा लोगों का माइंडसेट होता है, अभी जब आप किसी का फॉलोअप करते होंगे तो शुरू शुरू में माइंडसेट हमारा रहता है ना कि हम जिसको बताएंगे वो हमारे साथ जुड़ जाएंगे क्योंकि काम बहुत अच्छा है। <laughs> लेकिन जरूरी नहीं है यार कि आपको रसगुल्ला पसंद है तो बाकी सबको भी पसंद हो। आपको अगर ये प्लेटफॉर्म अच्छा लग रहा है, यहाँ की सारी चीजें अच्छी लग रही हैं, अगर आपके लिए ये काम बना है तो जरूरी नहीं है कि आप जितने लोगों को बताएंगे सब के सब आपके साथ जुड़ जाएंगे, वो सब के सबको ये काम अच्छा लगे, ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, ठीक है। इसीलिए हर रोज की ट्रेनिंग में बताया जाता है लॉ ऑफ एवरेज, तो इसमें फॉलोअप में भी लॉ ऑफ एवरेज जो है वो काम करता है। जब आप दस लोगों का फॉलोअप करते हैं ना तो आपके साथ में दो लोग बिजनेस को स्टार्ट करते हैं, आठ लोग मना करते हैं अलग अलग ऑब्जेक्शन दे करके। और क्या ऑब्जेक्शन देते हैं आगे बताने वाली हूँ। तो दो लोग हमारे साथ में बिजनेस स्टार्ट करते हैं और बाकी लोग जो है वो मना करते हैं। अब ये रेशियो हमारा तब बढ़ता है ना जैसे जैसे हम प्रैक्टिस करते जाते हैं। मतलब जब आप पहली बार फॉलो अप करेंगे तो हो सकता है कि पहले दस में एक भी लोग कन्वर्ट ना हो, ठीक है। जब वही फॉलो अप आप दसवीं बार करेंगे तो हो सकता है दस में एक व्यक्ति कन्वर्ट हो। वही फॉलो अप को आप जब सौ बार करेंगे तो हो सकता है कि आपके साथ में दस में से तीन व्यक्ति बिज़नेस ज्वाइन करे। वहीं पे जब आपका एक हज़ार फॉलोअप जब आप कर लेंगे, मतलब प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, जैसे जितना ज़्यादा आप इस चीज़ को प्रैक्टिस करते जाते हैं, जैसे जितना ज़्यादा आप यहाँ पे फॉलोअप फॉलोअप फॉलोअप्स करते जाते हैं करते जाते हैं, तो वैसे वैसे जो है आपका रेशियो भी जो है वो बढ़ते जाता है। मतलब एक समय ऐसा आता है फिर जब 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 आप दस में आठ आईडी भी निकाल लोगे, इतना सॉलिड आपका फॉलोअप हो जाएगा, इतना अच्छे से आप लोगों से बातचीत कर पाएँगे, ठीक है। तो ना माइंडसेट हमेशा माइंडसेट आपका होना चाहिए, सही माइंडसेट आपका होना चाहिए कि जितने लोगों को मैं बताऊँगा सबके सब ज्वाइन नहीं कर लेंगे, ठीक है। जितने लोगों को अपन आप बताएँगे, फॉलो अप करेंगे, बातचीत करेंगे, तो वो सब के सब आपके साथ बिजनेस स्टार्ट नहीं करेंगे, ये आपका पहले से माइंडसेट होना चाहिए। दूसरा कि लोग यहाँ पे क्या करते हैं, जब आप फॉलो अप करने जाते हैं वो आपको उल्टा, आप वो आप ही का उल्टा फॉलो अप कर देते हैं। कई बार ऐसा होता है ना कि जब बहुत सारे पार्टनर होते हैं, वो अपने पार्टनर गेस्ट को प्लान दिखाते हैं, बातचीत करते हैं, फॉलोअप करते हैं, तो उस समय क्या होता है कि जैसे ही उन्होंने उन्होंने जैसे ही उल्टा सीधा इस काम के लिए बोला, आपने उनकी बातों को एक्सेप्ट एक्सेप्ट कर लेते हैं और काम को छोड़ देते हैं, सीधा बिजनेस को ही छोड़ देते हैं। <laughs> तो ये आपका माइंडसेट होना चाहिए। आपको फिल्टर लगा करके रखना है। फिल्टर कैसे लगाना है, जैसे कि एक डॉक्टर, डॉक्टर के पास में ना कोई भी कितनी भी बड़ी कैसी भी बीमारी लेके आ जाए, डॉक्टर के पास आके उसको सॉल्यूशन, वो अपनी बीमारी का सॉल्यूशन लेके जाता है, ना कि डॉक्टर उसकी बीमारी को खुद ले लेता है, ठीक है। डॉक्टर ने किसी शुगर पेशेंट का इलाज किया तो, तो क्या डॉक्टर को भी शुगर हो जाता है क्या? अगर किसी फीवर का पेशेंट का इलाज किया तो उसको भी फीवर हो जाता है क्या? नहीं, है ना। तो डॉक्टर एक तरह से फिल्टर लगा के रखता है ना कि जो भी बीमारी उसके पास आ जाए वो उसका इलाज, डॉक्टर उसका इलाज देता है, ना कि पेशेंट का जो बीमारी है वो डॉक्टर को लग जाता है, ऐसा नहीं होता है। तो वैसे ही ना आपको भी एक फिल्टर लग, लगा करके रखना है कि आप जब किसी का फॉलोअप करने जाओ ना, तो आपका जो मोटिव है, जो आपको नॉलेज है, जितना चीज आपको पता है वो आप सामने वाले को प्रोवाइड कर सको, ना कि सामने वाला आप अपना नेगेटिविटी आपके अंदर ठूस दे, ठीक है। <laughs> तो ये माइंडसेट आपका होना चाहिए। आपको आज से अपना माइंडसेट चेंज कर लेना है, क्योंकि देखिए जो सही है वो सही है, जो बुक में लिखा है वो लिखा है, उसको मानना पड़ेगा, उसको सही है वो सही है। आप, आप, आप अगर किसी को बोलो, अगर कोई आपको बोले सॉरी कि सूरज, सूर्य जो है ना वो पूर्व से नहीं पश्चिम से उगता है, आप मान लेंगे क्या? नहीं मानेंगे, ठीक है। दो और दो दस होता है, अगर कोई बोले तो आप मान लेंगे? नहीं मानेंगे, क्योंकि आपको भी पता है यार। तो वह उसी तरीके से ना आपका माइंडसेट होना चाहिए कि ये प्लेटफॉर्म में जो चीज आप सीख रहे हैं, जो नॉलेज यहाँ से आपको मिल रहा है, जो बुक्स में लिखे हैं, जो बुक आप पढ़ते हो नेटवर्क मार्केटिंग के बुक्स, तो वो अगर वो नेटवर्क मार्केटिंग अगर बुक्स में राइट हो रहे हैं, बुक्स में लिखे जा रहे हैं, तो गलत कैसे हो सकता है?
ठीक है, इतने बड़े बड़ी हस्ती जब इसको प्रमोट कर रहे हैं तो गलत कैसे हो सकता है? तो आपको सही रहना है, लोगों की बातों में आके आप फॉलोअप कर रहे हो, लोगों ने उल्टा आप ही का फॉलोअप कर दिया और आप बिजनेस छोड़ देते हैं, तो ये चीज नहीं होना चाहिए, आपको अपना माइंडसेट करके रखना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट फॉलोअप के दौरान सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है दैट इज कॉन्फिडेंस. कॉन्फिडेंट हो करके आपको बातचीत करना होता है। आपका ही, आपको ही खुद को ही भरोसा नहीं है, आप ही खुद ही आधे बल आधे डर में किसी का, किसी से बात कर रहे हैं, किसी से, किसी का फॉलोअप कर रहे हैं, आप अपने दोस्त को बता रहे हैं ज्वाइन करने का और आपको खुद को ही कॉन्फिडेंस नहीं है, खुद के ऊपर, ना तो कंपनी के ऊपर, ना सिस्टम के ऊपर, ना सीनियर के ऊपर, खुद को ही भरोसा नहीं है, खुद को ही कॉन्फिडेंस नहीं है, क्या वो आपके साथ ज्वाइन करेगा क्या? नहीं करेगा, ठीक है। आप अपने आप को ऐसे सपोज आप किसी डॉक्टर के पास जाते हो लेकिन डॉक्टर ना श्योर नहीं है कि उसको आता है कि नहीं इलाज, आप एक डॉक्टर, ऐसे डॉक्टर के पास ऑपरेशन कराने गए जो खुद ही श्योर नहीं है कि उसको ऑपरेशन करना आता है कि नहीं आता है, ठीक है, वो श्योर नहीं है, वो बोलेगा कि हाँ भाई आजा मैं ट्राई करके देखता हूँ, हो गया तो ठीक है, नहीं तो फिर तो क्या आप करवाएंगे उनसे ऑपरेशन? नहीं। <laughs> ठीक है, दो नंबर की बस लेके भाग जाएंगे। तो ना उसी तरीके से ना आपके साथ भी लोग कैसे ज्वाइन कर लेंगे अगर आपका ही कॉन्फिडेंस नहीं रहेगा, अगर आपको खुद ही विश्वास नहीं है, आप सामने वाले को कैसे विश्वास दिलाएंगे? कॉन्फिडेंस जो है ना वो मैटर करता है आपके नॉलेज के ऊपर। अब आए कैसे कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस लाना कैसे है, कैसे आएगा कॉन्फिडेंस? तो कॉन्फिडेंस जो है वो नॉलेज से आता है, ठीक है, नॉलेज से आता है कॉन्फिडेंस। जब किसी चीज का नॉलेज हमें होता है अच्छा, तो नॉलेज हो, जब जिस चीज पे नॉलेज होता है वहां पे हमारा विश्वास होता है, फेथ होता है, और जब फेथ होता है, विश्वास होता है, तब हमें कॉन्फिडेंस आता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस काम को करने के लिए आपको कॉन्फिडेंस कैसे आएगा, कहाँ से आएगा? तो वो नॉलेज से आएगा। अब नॉलेज कहाँ से मिलेगा? तो नॉलेज मिलेगा आपको meetings, trainings, LDP, functions, boot camps, ये सारी चीजों से, ये सब जगहों से आपको नॉलेज मिलेगा। हर रोज के मॉर्निंग के आठ बजे के ट्रेनिंग से आपको नॉलेज मिलेगा, क्योंकि हर रोज के मॉर्निंग के ट्रेनिंग में हर एक ट्रेनर कुछ ना कुछ ऐसी अलग बातें, ऐसी अलग चीजें आकर के बताते हैं, नॉलेज देते हैं जो अलग होती है। हर रोज, हर रोज के ट्रेनिंग में कुछ ना कुछ अलग बातें होती है, ठीक है। तो हर रोज के मॉर्निंग के ट्रेनिंग को आपको अटेंड करना है फॉर कंप्लीट नॉलेज, ठीक है। और नॉलेज होगा तब आपको, अगर कंप्लीट नॉलेज होगा यार कि कंपनी कैसे हमको इतना अच्छा पेमेंट कर पा रही है, और कंपनी के प्रोडक्ट्स का आपको नॉलेज होगा कि सच में रिजल्ट है, कंपनी सर्टिफाइड है, प्रूवन प्रोडक्ट प्रोडक्ट प्रूवन है। ये सारी चीजें जब आप, सारी चीजों का जब आपको नॉलेज होगा कि हम यहाँ पे लीगली वर्क कर रहे हैं और बहुत सारे नॉलेज जो मैं अभी नहीं बता सकती, तो वो सारी, सारे आपको ट्रिपल पी का प्लान, प्रोडक्ट, प्रोफाइल सब नॉलेज आपको प्रॉपरली होगा, तभी तो आपको विश्वास होगा। और जब विश्वास होगा तभी तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा ना बॉस। और जब, जब आपको पूरा फुल कॉन्फिडेंस होकर, कॉन्फिडेंट होकर के जब आप लोगों को बताएंगे, क्योंकि आपको विश्वास है, आपको भरोसा है, आपको नॉलेज है, और आप, आप कॉन्फिडेंटली लोगों को बताएंगे तो लोग आपके साथ में डेफिनेटली आएंगे। तो जब आप फॉलो अप करेंगे ना तो फुल कॉन्फिडेंट होकर के आपको फॉलो अप करना है। पहले तो आपका माइंड सेट होना चाहिए, क्लियर माइंड से आपको फॉलो अप करना है, नियत सही होनी चाहिए, ठीक है, कॉन्फिडेंट होकर के आपको फॉलो अप करना है। Next is never give up attitude, ठीक है, never give up. Follow up जब भी आप करें ना तो आप नेवर गिव अप का एटीट्यूड होना चाहिए, क्योंकि मैंने बताया ना अभी कि जितने लोगों को बताओगे सारे सारे आपके साथ ज्वाइन नहीं कर लेंगे यार। तो क्या होता है यहाँ पे दो चार दस लोग मना करते हैं, उसके बाद गिव अप भी कर देते हैं लोग, छोड़ ही देते हैं। <laughs> ठीक है, अब आप सोच करके देखो कि हाँ तीन हजार के बजाय ना आप तीस लाख रुपए लगा के इस बिजनेस को शुरू किए होते तो क्या तीन चार तीस तीन सौ लोगों को मना करने से छोड़ देते बिजनेस? नहीं छोड़ते ना। तो भाई अब लगाने के लिए तो लगा चुके हो ना, अब कुछ है क्या खोने के लिए? कुछ नहीं है, क्योंकि पैसा जो लगना था तीन हजार वो लग चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो मतलब जब आप किसी को कॉल्स करो, फॉलो अप जब आप करो, तो एक, एक किसी व्यक्ति ने आपको रिस्पॉन्स सही नहीं दिया, मना किया ना, उसके बाद कितने स्पीड से आप नेक्स्ट कॉल करते हो, नेक्स्ट फॉलो अप करते हो ना, that is your never give up attitude. या बोल सकते हैं कि ये डिपेंड करता है कि आप कितना लंबा इस बिजनेस में जाने वाले हो या कितना बड़ा सक्सेस आपको यहाँ पे मिलने वाला है, ठीक है। तो हमेशा ना नेवर गिव अप एटीट्यूड रख करके आपको फॉलो अप करना है कि यार उसका जो भी सामने वाले का जो भी रिस्पॉन्स हो, आपका काम क्या है उनको नॉलेज देना, उनको सही चीजें बताना, ठीक है। आपका उनको यहाँ पे प्लेटफॉर्म में, इस प्लेटफॉर्म में लेकर के आने का अगर इंटेंशन सही रहेगा तो वो आएंगे, लेकिन अगर नहीं भी आ रहे हैं, नो भी बोल रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि उसने नो बोला तो आप भी छोड़ देंगे। नो मीन्स नेक्स्ट वन। तो नेवर गिव अप का एटीट्यूड लेकर के आपको फॉलो अप करने हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट कि जब हम फॉलो अप करने जाते हैं ना तो बहुत सारे ऑब्जेक्शंस हमको मिलते हैं, बहुत सारे ऑब्जेक्शंस आप सब जानते हैं। सबसे बड़ा ऑब्जेक्शन तो मिलता है कि पैसा ही नहीं है, तो बॉस पैसा नहीं है इसलिए तो करना है काम को, ठीक है। पैसा नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है, मैं ये सब काम नहीं करूंगा, जोड़ने जुड़ाने वाला काम नहीं करूंगा, और बहुत सारे पापा को पूछूंगा, मम्मी पापा मम्मी को पूछूंगा, पूछूंगी, ये ये दुनिया भर के बहुत सारी चीजें होती है, बहुत सारे ऑब्जेक्शंस लोग करते हैं, या फिर डायरेक्टली हमारे मुंह पे बोल देते हैं बहुत सारे लोग कि ये सब फालतू काम है, नहीं करूंगा, तू भी मत कर।
ऐसा होता है ना, आप जब किसी को बताते हैं, खासकर हमारे बेस्ट फ्रेंड्स, तो खासकर सब हमारे सबसे करीबी लोग जो होते हैं वही हमको इस तरीके से ऑब्जेक्शंस देते हैं। तो जब कोई भी ऑब्जेक्शन आपको मिले ना, तो रिएक्ट नहीं करना है, डोंट, आपको रिएक्ट नहीं करना है कि तू बेवकूफ है, <laughs> तू गधा है, कि इतना अच्छा प्लेटफॉर्म मिल रहा है, है क्या मार्केट में कोई प्लेटफॉर्म जहाँ तीन हजार लगा कोई तीन लाख कमा सके। ये सारे आपको रिएक्ट नहीं करना है। रिएक्ट नहीं करना है मतलब अगर आप रिएक्ट करेंगे ना, उनके सवाल, वो जो भी बोल रहे हैं उनके, उसका अगर आप रिएक्ट करके अगर उनको जवाब देने की कोशिश करेंगे तो बात बहस में बदल जाएगी, और अगर बहस में बदल जाएगी तो कभी भी वो आपके साथ में बिजनेस फिर स्टार्ट नहीं करेंगे। आज नहीं करेंगे तो नहीं करेंगे, कोई दिक्कत नहीं, वो कल भी नहीं करेंगे, क्योंकि आपने झगड़ा करके बहस करके रिलेशन खराब कर दिया इस बिजनेस के लिए। ठीक है, तो रिएक्ट नहीं करना है, रिस्पॉन्ड करना है। रिस्पॉन्ड कैसे करना है? ध्यान से सुनना है। ठीक है, रिस्पॉन्ड कैसे करेंगे आप? जब भी कोई भी कुछ भी बोले आपको, सही बोले गलत बोले, अपनी अपनी दिक्कत बताए, कोई बोल रहा है पैसा नहीं है तो जेन्युइनली उसके पास में पैसा नहीं है कि वो झूठ बोल रहे हैं, नहीं करना चाहता इसलिए मना कर रहे हैं, आपको बहाना बना रहे हैं। इस चीज को आप तब समझ पाएंगे जब आप ध्यान से उनकी बातों को सुनेंगे। ठीक है, तो आपको रिस्पॉन्ड करना है। कैसे रिस्पॉन्ड करना है? उनकी बातों को ध्यान से सुनना है। और सुनना इसलिए नहीं है कि उनको सुनकर जवाब दे सके। कभी भी आप जवाब देने के लिए ना सुने। जब भी आप फॉलोअप कर रहे हैं ना, उनकी बातों को पहले पूरा सुनिए, पूरा सुनना है, जवाब देने के लिए नहीं बल्कि सॉल्यूशन देने के लिए। ठीक है, जवाब देने के लिए नहीं सुनना है यार कि क्या बोल रहा है वो, वो बोल रहा है पैसा नहीं है तो आप बोल दिए कि भाई इतना बड़ा हो गया है, तीन हजार रुपया नहीं है, अरेंज कर ले। ये सब ऐसे <laughs> इस तरीके से ना आपको जवाब देने के लिए एकदम मुंह तोड़ जवाब देने के लिए नहीं सुनना है। ठीक है, उनकी बातों को ध्यान से सुनना है इसलिए ताकि आप उनको समझ सके, उनकी बातों को, उनके सवालों को, उनके डर भय दिक्कत जो भी उनके मन में है उसको आप समझ सके और समझ करके उनके प्रॉब्लम का सल्यूशन दे सके। इसलिए आपको उनकी बातों को ध्यान से सुनना है। तो ये होगा आपका रिस्पॉन्ड। तो रिएक्ट नहीं करना है दोस्त, जब भी आप फॉलो अप करेंगे ना आपको रिएक्ट बिल्कुल भी नहीं करना है, रिस्पॉन्ड करना है, ध्यान से उनकी बातों को सुनना है और सुनकर उनको जो भी प्रॉब्लम आ रहा है ना उसका सोल्यूशन देना है। ठीक है, सोल्यूशन कैसे देंगे? अब हम लोग एक्चुअली बात करने वाले हैं Formula Follow Up Formula के ऊपर। ठीक है, कि आप उनके प्रॉब्लम्स का, उनके दिक्कतों का जो भी वो बता रहे हैं, जो भी ऑब्जेक्शन वो कर रहे हैं, उसको ध्यान से सुनने के बाद आप उनको कैसे, किस वे में, किस तरीके से, किस फॉर्मूले को यूज करके आप उनको सोल्यूशन देंगे, इसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहला फॉर्मूला होता है Triple F, feel felt found. Note कर लीजिए, ये जिंदगी भर आपको इसी, इसी फॉर्मूले से आपको फॉलो अप करना है। जैसे इनविटेशन का ब्रह्मास्त्र है ना, कैसा रहेगा, उसी तरीके से फॉलो अप का ब्रह्मास्त्र है फील फेल्ट फाउंड, जिसमें आप नो को कन्वर्ट कर सकते हैं, टर्न कर सकते हैं यस में, लोगों के ना को हाँ में बदल सकते हैं ट्रिपल एफ को यूज करके। ठीक है, ट्रिपल एफ को फील फेल्ट फाउंड को आप बता करके लोगों को जो है, लोगों की नो को ना को हाँ में कन्वर्ट कर सकते हैं फील फेल्ट फाउंड का यूज करके। अब इसका यूज करना कैसे है, फील फेल्ट फाउंड का यूज कैसे करना है, तो सबसे पहले फील का, फील फेल्ट फाउंड, सबसे पहला एफ का मतलब होता है फील, मतलब जब भी कोई, कोई भी ऑब्जेक्शन दे कि यार मेरे पास पैसा नहीं है, तो आपको पहले उनकी बातों को, उनकी चीजों को फील करते हुए बोलना है कि यार सही बोल रहे हैं। जब मैंने भी इस बिजनेस प्लान को देखा था ना, तो मेरे पास भी पैसे नहीं थे, बट दिक्कत ये नहीं है यार कि पैसा नहीं है, उससे बड़ी दिक्कत ये है ना कि पैसे आने के रास्ते भी तो नहीं है। कोई रास्ता है क्या पैसा आने का जिसमें पढ़ाई को भी कंटिन्यू कर लें और पैसा भी कमा लें? अगर हम मार्केट में जॉब करने जाए, कोई दुकान खोल के बैठना चाहें तो आपका पढ़ाई डिस्टर्ब होगा, है ना। तो मार्क और कोई रास्ता है क्या? तो दिक्कत ये नहीं है यार कि पैसा नहीं है, दिक्कत ये है ना कि पैसे आने के कोई रास्ते भी तो नहीं है। सोच के देखो, आज तीन हजार नहीं है, कल कुछ ना किए, कल बैठे रहे, बैठे बैठे एक हफ्ते बाद सब, एक हफ्ते बाद अपने आप तीन हजार रुपए आ जाएंगे कि हमारे पास नहीं। तो ना जब मैंने भी स्टार्ट किया, देखा था ना इस काम को, तो मेरे पास में भी तीन हजार रुपए नहीं था यार, ठीक है। उसके बाद में फील आपने किया, उसके बाद फेल्ट कि आपने क्या किया जब आपके पास भी पैसा नहीं था, वो ना एकदम ध्यान से सुनेगा। जब आप फील फेल्ट फाउंड का यूज करते हैं ना, तो आपका जो गेस्ट होते हैं, जो आपके इन्वाइट होते हैं, वो एकदम अलर्ट हो जाते हैं। क्यों? कहा? क्योंकि वहां पे ना आप उनकी बातों पे एग्री करके, उनकी, जब आप किसी की बातों में इंटरेस्ट लेते हैं तो वो और ज्यादा इंटरेस्टेड होकर के आपको बताता है कि नहीं बताता है। आप खुद सोचिए, जब आपकी बात कोई सुनता है तो आप बहुत खुश होकर के अपनी बातें और सामने वाले को बताते हैं कि नहीं बताते हैं? बताते हैं ना। तो वैसे ही ना यहाँ पे भी जब आप ट्रिपल एफ का यूज करने लगेंगे ना, ट्रिपल एफ को जब आप स्टार्ट करेंगे तो आपका जो गेस्ट होता है ना वो और अलर्ट हो जाता है और आपकी बातों को और ध्यान से सुनने लगता है। तो यहाँ पे आपको गहराई से सबसे पहले उनकी बातों को फील करना है कि यार जो दिक्कत आपके पास है वही दिक्कत मेरे पास भी, भी था। फेल्ट मतलब उस समय मैंने क्या किया, आपको सोल्यूशन बताना है क्या किया। जैसे कोई बोल रहा है पैसा नहीं है, तो यार मेरे पास भी पैसे नहीं थे, बस दिक्कत ये था कि पैसा नहीं है, ये दिक्कत नहीं था, पैसे आने के कोई रास्ते भी तो नहीं है, ये बड़ा दिक्कत था। तो मैंने क्या किया कि आ, सोचा कि यार बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है तीन हजार रुपए, है ना, कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है तीन हजार, लेकिन फिर भी सोच के देखो हमारे पास तीन हजार नहीं है, <laughs> तो ये सोचने वाली बात है कि आज की डेट में अपने पास तीन हज़ार नहीं है तो कल को बॉस तीन हज़ार नहीं है ना बोलना पड़े ना, इसलिए उस दिन मैंने जुगाड़ किया, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, चार सौ, हजार अपने मम्मा से, पापा से, दोस्त यार से, सबसे थोड़े थोड़े पैसे लिए मैंने जुगाड़ किया और बिज़नेस को स्टार्ट किया। और एक वो दिन था जिस दिन मेरे जेब में ना तीन हज़ार रुपया नहीं था, मुश्किल से तीन सौ रुपया था। और एक आज का दिन है जब मुझे तीन हज़ार के लिए कभी दिक्कत नहीं आती या दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो इस तरीके से ना आप उनको फील कराएँगे। उसके बाद फेल्ट मतलब कि आपने क्या एक्शन लिया उस समय जब आपके पास पैसा नहीं था, वो ध्यान से सुन रहे हैं, आपको भी एकदम ध्यान से और अच्छी तरीके से अपनी बातों को प्रेजेंट करना है। उसके बाद फाउंड, क्या पाया, ठीक है, क्या मिला, या फाउंड का मतलब होता है खोजना कि क्या मिला, खोज करके आपको मतलब वो चीज करके आपको क्या मिला, तो वही आपको उसके बाद फाउंड का यूज करना है कि नहीं था मेरे पास में, फिर उसके बाद मैंने ये किया और उसके बाद आज रिजल्ट तुम खुद देख सकते हो। इस तरीके से आपको फॉलो अप करना है, ठीक है। तो triple F feel felt found का यूज आपको जहां जहां पे लगे वहां वहां पे आपको ट्रिपल एफ का यूज करना है, ठीक है। जैसा मैंने बताया एक, एक सवाल के ऊपर मैंने बताया ना कि मेरे पास पैसा नहीं है तो उसका कैसे आपको ट्रिपल एफ का यूज करना है, तो सेम तरीके से ना कोई बोलता है इंटरेस्ट नहीं है मेरे को इस काम में ना, तो उसका भी यही सेम तरीका होता है। सच बताऊं ना भाई, मेरे को भी शुरुआत में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं था इस काम में, मैं तो दूर भागता था जोड़ने चढ़ाने वाले काम से। आप खुद ही ऐसा बोलो कि ना अगर कोई बोल रहा है ना यार मेरे को इंटरेस्ट ही नहीं है, मैं क्यों, मैं नहीं करूंगा, तो आप उनको ट्रिपल एफ का यूज करके बहुत इजीली क्लोज कर सकते हो, बहुत आसानी से क्लोज कर सकते हो। सच में ब्रह्मास्त्र है ये ट्रिपल एफ, ठीक है। कि यार भाई शुरू में मेरे को भी रत्ती भर भी इंटरेस्ट नहीं था इस काम में, लेकिन ना सच बताऊं ना तो इंटरेस्ट काम में नहीं होता यार, इंटरेस्ट ना काम से मिलने वाली चीज में होती है, काम से मिलने वाले पैसे में होती है। कोई अगर जॉब पर्सन का फॉलोअप कर रहे हो ना तो बताओ, जॉब में एकदम मजे से जाते हो क्या, उछलते कूदते, बहुत इंटरेस्ट है क्या जॉब करना, अच्छा लगता है आठ घंटे जॉब करना? नहीं, लेकिन फिर भी करते हैं। क्यों? क्योंकि उससे मिलने वाली चीज में इंटरेस्ट है कि जॉब से जो सैलरी मिलेगी, जो इनकम मिलेगा ना, उसमें इंटरेस्ट है। जॉब में काम करने में रत्ती भर भी इंटरेस्ट नहीं है। मैडम लोग को, हम लोगों को घर के काम करने में, झाड़ू पोछा बर्तन ये सब करने में इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन फिर भी करते हैं। क्यों? क्योंकि उससे जो मिलने वाला है, मीन्स कि अगर आप झाड़ू पोछा करेंगे, सफाई करेंगे तो आपका घर ही साफ दिखेगा ना, तो जो उससे जो मिलने वाली चीज होती है ना उसमें इंटरेस्ट होता है, ठीक है। तो ये चीज आपको उनको फील फेल्ट करवाना है, ठीक है। उसके बाद फाउंड कि यार मुझे भी इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन फिर भी ना मैंने सोचा कि यार जब इतना अच्छा प्लेटफॉर्म मिल रहा है कि मात्र एक बार तीन हजार लगा करके इतना अच्छा इनकम किया जा सकता है, तो मैंने सोचा कि एक बार ट्राई किया जाए। मैं खुद कोई इंटरेस्टेड होकर एकदम बड़े-बड़े सपने लेकर ज्वाइन नहीं किया हूँ भाई इस बिजनेस में, मैं खुद बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं था मेरे को, लेकिन फिर, फिर भी मैंने सोचा कि यार एक बार ट्राई किया जाए, तीन हजार ही तो लगना है, और उस तीन हज़ार में भी कोई घाटा नहीं है, पैसे के बदले सामान मिल जा रहा है, हिसाब बराबर। वो तीन हज़ार दोस्त जो हम मार्केट में ऐसी ऐसी जगह फेंक देते हैं ना जो मैं बता भी नहीं सकता। तो इस तरीके से ना आपको ट्रिपल एफ का यूज करना है हर सवाल में, ठीक है। जैसा भी जो भी वो सवाल कर रहे हैं ना, सेल्फ डाउट को लेकर या फिर कंपनी ऑब्जेक्शन को लेकर के, तो आपको ट्रिपल एफ का यूज करके बताना है, ठीक है। ये हुआ ट्रिपल एफ का यूज करना, मैंने दो, दो सवालों पे आपको इसका यूज बताया। उसके बाद दूसरा फॉर्मूला होता है that is third party approach. Third party approach कैसे करना होता है कि ट्रिपल एफ का यूज आप कब कर पाएँगे, जब सामने वाला आपकी कैटेगरी का व्यक्ति है। अगर आप जॉब पर्सन होकर फॉलो अप कर रहे हैं और सामने वाला भी जॉब पर्सन है ना, तो आप उनको ट्रिपल एफ अपने ऊपर लेकर के ट्रिपल एफ का यूज करके बता पाएँगे। लेकिन अगर आप हो जॉब करने वाला और सामने वाले का जिसका फॉलोअप आप कर रहे हो वो है हाउस वाइफ, तो वहाँ पे आप कैसे बताओगे, कैसे बताओगे उनको कि अगर वो बोल रहे हैं, सामने वाली बोल रही है, मान लो, मतलब अगर आप लोगों का जो, दोनों का जो कैटेगरी है, दोनों का जो वर्क है वो अलग अलग है, डिफरेंस है ना, तो आपको थर्ड पार्टी अप्रोच लगाना है। थर्ड पार्टी अप्रोच का मतलब क्या होता है कि जो, जो चीज आप अपने लिए फील करके बता रहे थे ना, वही चीज आपको थर्ड पार्टी के लिए, दूसरे के लिए बताना है। मान लो अगर आप किसी हाउस वाइफ से का फॉलोअप कर रहे हैं ना, तो हाउस वाइफ मैडम को किसी हाउस वाइफ मैडम का ही एग्जाम्पल दीजिए। अगर मैं वो हाउस वाइफ होकर वो बोल रही है कि मेरे पास पैसे नहीं है ना, तो उनको आप किसी हाउस वाइफ मैडम का एग्जाम्पल देख करके बताइए कि हमारे साथ में रानी मैडम है, रानी साहू मैडम, जो कि इस बिजनेस में है। शुरू में उन्होंने जब इस बिजनेस प्लान को देखा था ना, तो उनके पास भी तीन हजार रुपए नहीं थी। तो सेम स्टोरी उनको थर्ड पार्टी का एग्जाम्पल ले करके बताना होता है, that is third party approach. तो अगर आप, तो ये चीज ना थर्ड पार्टी अप्रोच कहीं कहीं पे ही यूज होता है, maximum time triple F use करना होता है हमें। और ट्रिपल एफ का और थर्ड पार्टी अप्रोच का जो यूज होता है ना, वो बहुत कम टाइम। अगर वो मैडम बोल रही है कि मेरे हस्बैंड मना करेंगे या मेरे हस्बैंड मना कर रहे हैं, इस तरीके से कोई बोल रहे हैं ना, तो वहाँ पे आप बोल सकते हो, थर्ड पार्टी का अप्रोच लगा सकते हो कि वो मैडम जो है मेरे साथ में है, उनके हस्बैंड भी ने भी उनको मना किया था, लेकिन फिर भी उन्होंने डिसीजन लिया, बिजनेस स्टार्ट किया है ना, और आज उनका जो है जबरदस्त महीने के दस बीस हजार रुपए, पंद्रह हजार, तीस हजार रुपए वो बहुत आसानी से वहाँ पे कमा पा रही है। तो सोच करके देखिए, अगर आप भी उनकी तरह बिजनेस स्टार्ट करें और इतना इनकम, अच्छा इनकम कर पाए, तो कभी आपके हस्बैंड मना करेंगे क्या? नहीं करेंगे। तो कैसा रहेगा? तो इस तरीके से ना आप थर्ड पार्टी अप्रोच लगा करके उनका फॉलोअप कर सकते हैं, बहुत इजीली कन्वर्ट वो वहाँ पे हो जाएँगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट होता है स्टोरी टेलिंग। ये सबसे मतलब प्यारा फॉलोअप का तरीका होता है, मैं बोल सकती हूँ उसको, कि बहुत प्यारे तरीके से हम ना अपनी स्टोरी जो है वो बता करके, और वो ऐसी स्टोरी आपको बना, बताना है, बनाना है जहाँ पे जो जेन्युइन हो, मतलब जेन्युइनली अगर कोई पैसा नहीं है बोल रहा है ना, तो जो थोड़ा सा जेन्युइन लगे ऐसी स्टोरी आपको क्रिएट करनी है, ठीक है। स्टोरी टेलिंग जो होता है, हमको एक स्टोरी के माध्यम से उनका फॉलो अप करना होता है। स्टोरी किसी की भी हो सकती है, थर्ड पार्टी की भी स्टोरी हो सकती है और अपनी खुद की भी स्टोरी हो सकती है। तो जो मैंने बताया ना कि सामने वाले का जो भी दिक्कत है उसको फील फेल्ट फाउंड करके आपको एक स्टोरी की तरह बता करके उनको क्लोज करना है, तो वही होता है स्टोरी टेलिंग, जहाँ पे आप एक स्टोरी के माध्यम से सामने वाले का फॉलोअप करते हैं, ठीक है। तो स्टोरी टेलिंग के थ्रू भी आप फॉलोअप अच्छे से कर सकते हैं। ये तीन तरीके से आप फॉलोअप करेंगे तो बहुत इजीली आपको रिजल्ट कन्वर्ट होगा, बहुत आसानी से आप लोगों के नो ना को हाँ में कन्वर्ट कर पाएंगे। और अगर और अपने तरीके से अगर कुछ और अगर हम, हम लगाना चाहें, करना चाहें ना, तो उसमें रेशियो कम हो जाता है, रिजल्ट कन्वर्ट, कन्वर्जन जो है वो कम हो जाता है। तो मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगी कि इन्हीं तीनों में से, मतलब यही तीनों का यूज करके ही आप फॉलोअप करें ताकि रिजल्ट कन्वर्जन जो है वो बढ़ जाए, ठीक है। तो आगे चलते हैं। अब ये सारे चीजों को कहाँ अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई करना है, क्यों अप्लाई करना है, ये सारी चीजों को और अच्छे से डिफाइन करेंगे कि इस सिस्टम में एक्चुअली शुरुआत से हमें क्या काम करना होता है उसके ऊपर। Two percent fine tuning, eight percent techniques और ninety percent excitement, how to do, ये सारी चीजें हमें करनी कैसे है और हमको एक्चुअली रिजल्ट कैसे आएगा, काम कैसे होगा, उसके ऊपर मैं, मैं बात करने वाली हूँ। तो दो परसेंट फाइन ट्यूनिंग का मतलब होता है कि अपने दो परसेंट फाइन ट्यूनिंग का मतलब होता है कि हमारे जो भी सीनियर्स हैं उनसे हम नॉलेज लें, पूछें, है ना, उसके बाद में हम अपने डाउन पार्टनर्स को सिखाएं। मतलब एक तरह से आपसी संवाद बोल सकते हैं फाइन ट्यूनिंग को। ऊपर में सीनियर से आपको बातचीत करना है, जो भी दिक्कत है, जो भी प्रॉब्लम्स है उनको डिस्कस करना है और उसका सॉल्यूशन पूछना है। डाउन पार्टनर्स एक्टिव जो भी आपके जो भी डाउन पार्टनर्स हैं उन लोगों से आपको रेगुलरली बातचीत करना है कि उनको क्या दिक्कत आ रहा है, क्या इशू आ रहा है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, ये सब उनको बात करके उनको सोल्यूशन देना, that is fine tuning, ठीक है। फाइन ट्यूनिंग का एक बहुत सुंदर सा एग्जाम्पल कि मैगी में जो रोल नमक, नमक जो है वो मैगी में जो भी रोल प्ले करता है ना, या फिर सब्जी में जो रोल प्ले करता है नमक, वही रोल प्ले करता है हमारे बिजनेस में फाइन ट्यूनिंग। कि आप पूरा सब्जी अच्छे से बनाया आपने, सारे इंग्रेडिएंट्स, सारे, सारी चीजें आपने अच्छे से डाला, बस आप नमक डालना भूल गए, तो आपका सब्जी कैसे बनेगा, टेस्टलेस। वैसे ही ना इस बिजनेस में आपने फॉलोअप को भी सीख लिया, सब काम अच्छे से कर रहे हैं, बस आप फाइन ट्यूनिंग नहीं करते, बस आप सीनियर से बात नहीं करते, डाउन पार्टनर से बात नहीं करते, कैसा कैसा रहेगा आपका बिजनेस, टेस्टलेस।
या बोल सकते हैं रिजल्टलेस, ठीक है। <laughs> ठीक है, तो रिजल्टलेस बिजनेस ना हो, रिजल्टलेस हमारा टीम, हमारा काम ना हो, इसके लिए फाइन ट्यूनिंग बहुत जरूरी है। एट परसेंट टेक्निक्स में proper goal setting, proper list making, plan, feedback मतलब फॉलोअप जो मैंने अभी आपको बताया, फॉलोअप, प्रॉपर क्लोजिंग और प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन। एक एक करके समझते हैं क्या होता है। गोल सेटिंग मतलब ड्रीम्स पहले आपको बनाने हैं, आपके पास में इस काम को करने का कारण होना चाहिए भाई, फॉलोअप को करने का कारण होना चाहिए कि किसी को बता रहे हो, क्यों बता रहे हो, ज्वाइन करवा रहे हो, क्यों ज्वाइन करवा रहे हो, ठीक है, इनकम करना है, क्यों करना है, तो कारण होना चाहिए आपके पास में, कारण होना चाहिए। तो आज के आज ना अगर अभी बिजनेस स्टार्ट किए तो आज के आज आप सबसे पहले अपने इस बिजनेस के लिए सुंदर सी एक डायरी बनाएंगे, उसमें सबसे फ्रंट पेज में अपने इस काम को करने का दस कारण लिखेंगे, उसके बाद उस कारण को पूरा करने का प्लान बनाएंगे और उसके बाद उसके ऊपर एक्शन लेंगे, ठीक है। तो उसके ऊपर ड्रीम्स जो है वो या कारण जो है वो कैसे बना सकते हैं, या ड्रीम्स कैसे बना सकते हैं आप, इस तरीके से short term goal, middle term goal और लॉन्ग टर्म गोल, कि आप इसमें पांच साल के अंदर क्या क्या कितनी चीजें आप करना चाहते हैं वो सारी चीजों को बना सकते हैं। फाइनेंशियली, मटेरियलिस्टिक और पर्सनल गोल, इस तरीके से आप अपना बना सकते हैं। फाइनेंशियल मतलब पैसों को लेकर के कि भाई आप इस महीने कितना इनकम करना चाहते हैं, किस रैंक पे जाना चाहते हैं और क्या सामान लेंगे पैसे कमा करके, क्या क्या जरूरतें हैं अभी, वो सारी चीजों को लिख सकते हैं। और पर्सनल कि आप क्या क्या चीजों को सीखना चाहते हैं। तो अभी अगर आप बिजनेस स्टार्ट किए हैं तो सबसे पहला पर्पस तो आपको होना चाहिए इन्विटेशन पे मास्टरी, ठीक है। तो ये चीज को आपको प्रॉपरली गोल आपको सेट करना है। और जो मैंने फॉलोअप से जो भी मैंने बताया ना उसका बहुत जबरदस्त, मतलब आप फॉलोअप में ऑब्जेक्शन हैंडलिंग जो होता है उसका जबरदस्त तरीके से हमारे एमडी सर के थ्रू पार्ट वन और पार्ट टू यूट्यूब पर वीडियो बनकर डला हुआ है। आप जब वो यूट्यूब पर DMPL ऑब्जेक्शन हैंडलिंग सर्च करेंगे आपको वो वीडियोस मिल जाएंगे। तो पार्ट वन और पार्ट टू को आप जा करके यूट्यूब में जा करके उसको देखिए और ज्यादा अच्छे से समझिए, गहराई से देखिए, हर रोज उनको देखिए फॉलोअप करने से पहले। तो उसमें आपको हर सवालों के जवाब, जैसे यहाँ पे मैंने सिर्फ फॉर्मूलाज बताया आपको, है ना, उसको उस टेक्निक को यूज करने का तरीका बताया, लेकिन उस वीडियो में ना आपको हर एक सवाल का जवाब कैसे देना है वो जवाब दे करके बताया गया है। तो आप वो फॉलोअप्स की वीडियो को जा करके अच्छे से देखिए और, और ज्यादा अच्छे से आप सीखेंगे इस काम को, ठीक है। तो उसके बाद में आपको पहले फाइन ट्यूनिंग, उसके बाद गोल सेटिंग जो होता है वो आपको पहले गोल सेटिंग में क्या करना है, इस तरीके से आपका जो भी कारण है इस काम को करने का उसको लिख लेना है। अब उस कारण को पूरा करने के लिए हम एक्शन लेंगे, तो क्या एक्शन लेंगे, दैट इज लिस्ट मेकिंग, कि हम, हम जो भी काम कारण लिखे हैं कि मुझे इतना पैसा कमाना है, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, मुझे ये लेना है, वो लेना है, ठीक है, ये सारे जो भी आपका आपने गोल्स बनाए हैं, ड्रीम्स बनाए हैं, जो कारण लिखे हैं, उसको पूरा कैसे करेंगे? तो उसके, उसको पूरा करने के लिए भाई अब काम करना पड़ेगा। काम क्या करना है? सबसे पहला काम आपको करना है लिस्ट मेकिंग। लिस्ट बनाना है। आपके फोन कॉन्टेक्ट में जितने भी लोग हैं, कम से कम सौ लोग का लिस्ट बनाइए, कम से कम सौ लोगों का, क्योंकि सौ लोगों में ही एवरेज निकलता है। सौ को बताएंगे तो आपके साथ बीस लोग ज्वाइन करेंगे, अस्सी लोग मना करेंगे। तो इस तरीके से ना कम से कम सौ लोगों का आपको लिस्ट बनाना है। Hot list, warm list, cold list. सबसे पहले आपको अपने सबसे करीबी लोगों को बताना है, जो भी आपके रिलेटिव्स हैं, घर में लोग हैं, बड़ी मम्मी, बड़े पापा, बड़ी मम्मी के बेटे बेटी, चाचा चाची, चाचा चाची के बेटे बच्चे, है ना, दोस्त, बेस्ट फ्रेंड, दोस्त यार जो भी हमारे हैं, तो इन सब लोगों को सबसे पहले आपको अपने लिस्ट में शामिल करना है। उसके बाद वार्म लिस्ट, थोड़े करीबी लोग, जैसे दोस्त के दोस्त, चाचा के दोस्त, पापा के दोस्त, बड़े पापा के दोस्त, मेरे मेरे भाई के दोस्त, मेरी बहन के दोस्त, ये सब लोग आपके थोड़े करीबी या वार्म लिस्ट में आएंगे। उसके बाद कोल्ड कॉलिंग। तो कोल्ड लिस्ट मतलब होता है सोशल मीडिया, तो अभी आपको सोशल मीडिया पर नहीं जाना है, ठीक है। लिस्ट मेकिंग करना है, उसके बाद इन्विटेशन करना है। प्रॉपर इन्विटेशन कैसा रहेगा, ब्रह्मास्त्र का यूज करते हुए आपको इन्विटेशन करना होता है। कैसा रहेगा ब्रह्मास्त्र है इन्विटेशन करने का, जिसको भी अगर आप कैसा रहेगा बोल करके इनवाइट करोगे ना, वो आपके प्रेजेंटेशन में आने के लिए मना नहीं करेगा, ठीक है। बस इस कैसा रहेगा का सही इस्तेमाल करने आना चाहिए। अब इस कैसा रहेगा का सही यूज आपको कैसे करना है, कैसे आप कैसा रहेगा का यूज करना सीखेंगे, उसके लिए भी हमारे यूट्यूब चैनल पर, डीएमपीएल के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर invitation mastery, DMPL invitation DMPL invitation अगर आप सर्च करेंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगा फ्रंट में, ठीक है। तो इनविटेशन में कैसा रहेगा, ब्रह्मास्त्र का यूज कैसे करना होता है, उस चीज के लिए आप उस वीडियो को देख करके और अच्छे से सीख सकते हैं, ठीक है। वो हमारे एमडी सर के थ्रू, सौरभ सर के थ्रू बना हुआ है, तो उस वीडियो में आप और ज्यादा अच्छे से आप सीख सकते हैं। बट फिर भी एक बार बताना चाहूंगी कैसा रहेगा का यूज कैसे करना है। पहले कॉल करना है, नॉर्मली आपको बात करना है। जब किसी को इन्वाइट करने के लिए आप कॉल करेंगे, अगर वो स्टूडेंट है तो हाँ भाई कहाँ है, क्या कर रहा है, कैसा है, उसकी सिचुएशन आपको जान लेनी है पहले, और उसके बाद में उनको कैसा रहेगा बोल करके इनवाइट करना है। यार कैसा रहेगा भाई कि आप अपनी पढ़ाई के साथ साथ एक से दो घंटे मोबाइल पर ऑनलाइन काम करके अगर महीने के आठ दस हजार घर बैठे पैसा कमाओगे तो कैसा रहेगा यार। तो सामने वाला बोलेगा कि भाई अच्छा रहेगा यार, क्या काम है बता। तो इस तरीके से रिस्पॉन्स जब आएगा तो उनको आपको जूम मीटिंग में इनवाइट कर लेना है, ठीक है। नेक्स्ट है, ये कैसा रहेगा जो है वो डायरेक्ट इनविटेशन है, दूसरा इनडायरेक्ट इनविटेशन मैं आपको बताने वाली हूँ। इनडायरेक्ट इनविटेशन मतलब आपको स्टेटस लगाना है, स्टोरीज लगाना है, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम के ऊपर स्टेटस लगाना। अगर अभी अभी बिजनेस स्टार्ट किए हैं तो सिर्फ व्हाट्सएप पर स्टेटस लगाइए, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर मत लगाइए, ठीक है। तो अभी आपको स्टेटस लगाना है और स्टेटस लगाएंगे, जो लोग भी इंक्वायरी करेंगे, पूछेंगे, उनको भी आप कैसा रहेगा बोल करके इनवाइट करके इनवाइट कर सकते हैं, ठीक है। मान लो आपने स्टेटस लगाया, उसमें आपके किसी दोस्त ने पूछा कि भाई ये क्या ऑनलाइन काम है, मेरे को भी बता, मैं भी करना चाहता हूँ, या जो भी उसने पूछा, तो अब आप उनको क्या बताएंगे कि यार ये ऑनलाइन काम है जिसमें हम अपने फोन में एक से दो घंटे ऑनलाइन काम करके महीने के आठ दस हजार रुपया कमा सकते हैं। क्या तू बता कैसा रहेगा अगर तू भी ऑनलाइन काम करके इनकम करे तो? तो सामने वाला बोलेगा अच्छा रहेगा यार, उसी के लिए तो पूछ रहा हूँ। तो उनको बताना है आपको कि भाई कॉल मैसेज से तो नहीं समझा सकता यार, कॉल मैसेज से बता पाना पॉसिबल नहीं है। तो आज शाम को छह बजे ना इसी के लिए जबरदस्त ऑनलाइन मीटिंग है जिसमें सारा complete information A to Z बताया जाएगा, पर ना उसमें लिमिटेड सीट है, मात्र एक हजार लोगों का। तो बता अगर शाम को छह बजे तो वो मीटिंग देख पाएगा ना, तो मैं तेरे तेरे को एक लिंक सेंड करूंगा। तो इस तरीके से ना आपको इनवाइट करना है, ठीक है। अपने लिंक का हाइड क्रिएट करते हुए आपको उनको इनडायरेक्ट कोई पूछा है उनको इनवाइट कर लेना है, प्लान दिखाना है, उसके बाद जिस जो टेक्निक्स मैंने बताया उस टेक्निक्स में फॉलोअप करना है या करवाना है, ठीक है। उसके बाद स्टेटस मेंटेन कैसे करना है, अब जो स्टेटस आप लगाओगे कैसे लगाओगे, तो प्रॉब्लम का, सॉल्यूशन का, उसके बाद इनकम स्टेटमेंट का, इस तरीके से आपको इस वे में आपको लगाना है। कई सारे लोग क्या करते हैं, सिर्फ वर्क फ्रॉम होम लगा देते हैं, किसी का इनकम स्टेटमेंट नहीं लगाते हैं, उसमें कभी रिजल्ट नहीं आता, कभी भी कोई इंक्वायरी नहीं आएगी अगर आपने सिर्फ वर्क फ्रॉम होम लगाया है तो, या फिर सिर्फ प्रॉब्लम लगा दिया है तो, या फिर सिर्फ इनकम स्टेटमेंट लगा रहे हैं, वो एक बार चलेगा, लेकिन सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आप पोस्टर लगा दे रहे वर्क फ्रॉम होम के, उसमें कोई इंक्वायरीज नहीं आती है। तो आपको प्रॉपर स्टेटस मेंटेन करना है, ठीक है। तो प्रॉपर स्टेटस मेंटेन आप इस तरीके से कर सकते हैं, इंक्वायरीज आएंगी उनको जूम मीटिंग में इनवाइट कर सकते हैं। डायरेक्ट इनविटेशन मैंने बता दिया है, फॉलो अप ये जूम इनविटेशन की इंफॉर्मेशन, कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको जूम पर ही बताना है। इनविटेशन और कंप्लीट इंफॉर्मेशन में फर्क समझना है, ठीक है। इनविटेशन जब हम करते हैं लोगों को सिर्फ इनवाइट करना होता है, वहां पे इनविटेशन के दौरान हमें उनको बिजनेस प्लान या ज्वाइनिंग अमाउंट या प्रोडक्ट या कुछ भी नहीं बताना होता है। क्यों नहीं बताना होता है? छुपाना है या झूठ बोलना है, ऐसी वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। इसलिए नहीं बताना होता है क्योंकि लोगों के मन में ऑलरेडी बहुत सारे नेगेटिव चीजें भरी होती हैं। तो क्या करते हैं लोग, अपना एक्स्ट्रा दिमाग लगाते हैं फिर, हाँ ये वही काम है, वो घर घर जाकर प्रोडक्ट बेचने वाला, हर महीना प्रोडक्ट लेने वाला, ये आठ दस हजार रुपए का पहले लगाना होता है, तो ये वही वाला काम है, मैं ना देखूंगा ना करूंगा, ये पहले ही वो सोच लेते हैं। इसीलिए आपको इनविटेशन के दौरान ये सारी चीजें नहीं बतानी होती है, ठीक है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन उनको जूम पर ही देना है। दूसरा कि आप अकेले अगर बता रहे हो कॉल पे तो वो डाउट कर सकता है, लेकिन वहीं पे अगर जूम में बुलाए हो तो जूम में भाई एक हजार लोग उनकी तरह और हैं जो देख रहे हैं, या जूम पर देखे तो जूम मीटिंग पर भी पाँच सौ हजार लोग वहां पे भी होते हैं, तो वहां पे उनको एक माहौल मिलता है कि यार मैं अकेले नहीं देख रहा हूँ, मैं अकेले नहीं हूँ इस प्लान को देखने वाला, और हजारों लोग और देख रहे हैं, हजारों लोग यहाँ पे काम कर भी रहे हैं और पैसा कमा भी रहे हैं। ये सारी चीजें जब वो जूम पर देखते हैं तो माहौल मिलता है और उसी माहौल को देख करके वो आपके साथ बिजनेस को ज्वाइन करते हैं। आगे प्रॉपर फॉलोअप जो मैंने बताया, नो फॉलोअप नो रिजल्ट, जितना भी मैंने फॉलोअप का तरीका बताया उस वे में फॉलोअप कर सकते हैं। मीटिंग ज्वाइन, जब गेस्ट को आप फॉलोअप करवाएं, अगर आप फॉलोअप सीनियर से करवा रहे हैं तो प्रॉपर सीनियर का हाइट क्रिएट करके उनका इंट्रोडक्शन दे करके आपको बात करवाना है, बिना इंट्रोडक्शन दिए आपको फॉलोअप नहीं करवाना है, उसमें कोई रिजल्ट कन्वर्ट नहीं होता है, ठीक है। तो जब भी आप फॉलोअप अपने सीनियर से करवाएं तो आप अपने सीनियर का हाइट क्रिएट करिए, पहले उनके बारे में बताइए और उसके बाद उनसे आप बातचीत कराइए, तो ज्यादा अच्छा कन्वर्जन होगा, ठीक है। उसके बाद रिकॉर्ड मेंटेन करना है, क्योंकि अपने बिजनेस का लेखा जोखा आपके पास में रहेगा, लिखित में ना रिकॉर्ड रहेगा आपके और आपकी टीम का, तो आप प्रॉपरली ज्यादा अच्छे तरीके से आप उसको अपनी टीम को गाइड कर पाएंगे, इवन अपने आप को आप एनालाइज कर पाएंगे कि यार आप दस दस बीस बीस रोज इन्विटेशन कर रहे हो लेकिन फिर भी आईडी नहीं आ रहा है, मतलब क्या दिक्कत हो रहा है, ये आपका रिकॉर्ड आपको बताएगा, ठीक है। तो रिकॉर्ड मेंटेन करना है। उसके बाद 90% एक्साइटमेंट इस बिजनेस में रोल प्ले करता है। 90% एक्साइटमेंट, 90% एक्साइटमेंट ही है जो आपका 90% रिजल्ट कन्वर्ट कर देता है, या किसी को ज्वाइन करवाने के पीछे आपका 90% एक्साइटमेंट जो है वो रोल प्ले करता है, या 90% एक्साइटमेंट जो है वो मैटर करता है, ठीक है। तो ना एकदम एक्साइटेड होकर के आपको ये सारे काम करने हैं, मोरल डाउन होकर के रोते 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 गाते ये काम को नहीं किया जा सकता है, और अगर ऐसे करेंगे तो कभी भी अच्छे से नहीं कर पाएंगे, काम नहीं चल पाएगा, पैसा नहीं बन पाएगा, ठीक है। तो 90% एक्साइटमेंट, 90% एक्साइटेड होने का क्या क्या रीजन हो सकता है? तो fastest growing business of twenty first century, इक्कीसवीं सदी के सबसे तेजी से ग्रो करने वाले बिजनेस में हो आप, एक्साइटेड हो जाओ। Best plan and support system, earning will learning, जबरदस्त प्लेटफॉर्म, मतलब डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री जो है वो इतना बड़ा इंडस्ट्री है जिसके अंदर इतनी जबरदस्त कंपनी डीएमपीएल और इतना जबरदस्त सिस्टम KTS जिसके अंदर आप काम कर रहे हो, ठीक है। वर्ल्ड के बेस्ट कंपनी में, बेस्ट प्लान में, इंडिया के अंदर बेस्टेस्ट से बेस्टेस्ट और सबसे फास्ट ग्रो करने वाली कंपनी डीएमपीएल के अंदर आप काम कर रहे हैं, तो एक्साइटेड रहिए। उसके बाद 24 आवर्स पे आउट, 24 घंटे में आप पैसा आ जाता है, वेट करने की जरूरत नहीं पड़ता, वीकली मंथली कब पेमेंट आएगा और कितना पेमेंट आएगा उसके लिए आपको हर रोज आपके अकाउंट में इनकम आ जाता है, तो एक्साइटेड रहिए, ठीक है। तो एक्साइटेड होकर किस काम को करना है। उसके बाद 80-20 का रूल मैंने पहले ही बता दिया था, 100 लोगों को जब आप बताएंगे 80 लोग आपको मना करेंगे और आपके साथ 20 लोग बिजनेस को स्टार्ट करेंगे। ये नियम है, कानून है, ठीक है, ये नियम है, रूल है, इसको किसी इंसान ने नहीं बनाया है। ठीक है, ये इस बिजनेस का रूल है, ये ना सिर्फ इस बिजनेस का रूल है बल्कि दुनिया के हर बिजनेस का ये रूल है, क्योंकि हर काम हर किसी के लिए नहीं बना है। तो इसलिए ना इस बिजनेस में भी जो रूल है कि आप 100 लोगों को बताएंगे तो 80 लोग मना करेंगे और कम से कम 20 लोग आपके साथ ज्वाइन करने चाहिए। अगर 20 लोग भी ज्वाइन नहीं कर रहे हैं तो दिक्कत अपने अंदर है, उसको और अच्छे से सीखने और अच्छे से और अच्छे से बताने, समझने, समझाने की जरूरत है। ठीक है, तो 80-20 के रूल को हमेशा याद रखते हुए काम करना है, तब आपको किसी के नो बोलने से, ना बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है यार कि 100 लोगों को बताऊंगा तो 80 लोग मना करेंगे, हो सकता है ये मना करने वाला वही 80 में से कोई एक प्राणी है। लेकिन अगर आपको ये रूल नहीं पता होगा, अगर ये रूल को आप याद नहीं रखेंगे ना तो बड़ा तकलीफ होगा। कोई मना किया तो यार कैसे मना कर दिया, ऐसे कैसे मना कर दिया, ऐसे लगेगा। ठीक है, तो इस रूल को हमेशा याद रखते हुए आपको आगे काम करना है। Thank you so very much. मेरा सेशन यहीं तक का था। आई होप आप लोगों को सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। क्या बात है, लग-, अभी तक हमारे साथ में लगभग लगभग छह साढ़े छह सौ लोग और भी बने, बने हुए हैं। तो अभी तक जितना भी चीज, जितनी भी चीजें मैंने बताई, जो भी मैंने यहाँ पे ट्रेनिंग के दौरान जितनी भी चीजें मैंने यहाँ पे बताने का, सिखाने का, अपने पर्सनल एक्सपीरियंस को रखने का जो प्रयास किया, आई होप आप लोगों को सारी चीजें क्लियर हुई होंगी, समझ में आया होगा। अब सिर्फ सुन करके, समझ करके, क्लियर करके कुछ नहीं होने जाने वाला है। ठीक है, सिर्फ सुन करके हमने सुन लिया, हाँ हाँ समझ में आ गया, हाँ मैडम सही बोल रही हैं, लोग मना तो करते हैं, हाँ हाँ सही बोल रही है, लोग ऐसे ऑब्जेक्शन तो करते हैं, हाँ हाँ सही बोल रहे हैं मैडम, ऐसा फील कर लेने से ही आपका काम चलने नहीं लगेगा। ठीक है, समझ लेने से ही, सुन लेने से ही बिजनेस नहीं चलने वाला है, काम नहीं चलने वाला है। सुन करके, समझ करके इस बिजनेस जो भी बताया जा रहा है ट्रेनिंग में ना, उसको अप्लाई करेंगे, जब बिजनेस में अमल करेंगे, अपने लाइफ में बिजनेस में ले करके आएंगे, उस काम को एक्चुअली करने लगेंगे ना, तब रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, तो जितनी भी चीजें बताई गई ना, उसको ना प्रॉपरली अगर नोट्स नहीं बनाए होंगे तो आगे चल के और यूट्यूब पर लाइव है तो यूट्यूब वीडियो को बाद में देखकर नोट्स बना लीजिएगा, बढ़िया, अगर आप कहीं अभी काम वाम करते हुए देख रहे होंगे तो। और नोट्स बना के इस बिज-, जो भी बताया गया उसको अप्लाई करना है अपने बिजनेस में, तब अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा और इस ट्रेनिंग सेशन के बाद आपको अच्छा इनकम फिर आने लगेगा। ठीक है, तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं क्षमा साहू आज के इस ट्रेनिंग को यहीं पे एंड करना चाहूंगी। Wish you all the very best, have a good day, thank you so much partners. आप सब इतने जबरदस्त श्रोता हैं जिन्होंने मुझे मेरी बातों को लगभग एक घंटे तक इतने ध्यान से सुना, तो आपको तहे दिल से थैंक यू सो मच, धन्यवाद। और आज के सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। All the best.